Hello friends, this is Paritosh और आप देख रहे हैं ISPEAK अबाउट मनी। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मल्टी एसेट investing के बारे में। मल्टी एसेट investing आपके पोर्टफोलियो के लिए क्यों सही है, इस पे मैंने एक इन डेप्थ डिटेल में डेटा पॉइंट्स के साथ में वीडियो बनाई है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, मिस मत करना। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। मान लीजिए मैं आपसे बोलता हूं कि आपको एक क्रिकेट की टीम बनानी है, तो क्या आप अपने क्रिकेट की टीम में 11 बैट्समैन रखोगे? एब्सोल्युटली नॉट, अदरवाइज, uh, बॉलिंग कौन करेगा। इसी तरीके से one day international, T twenty, test cricket तीनों अलग-अलग फॉर्मेट है, तीनों के लिए भी आप टीम अलग-अलग तरीके से तैयार करोगे सो दैट आप जीत सको उस मैच में। सिमिलरली इन्वेस्टमेंट्स में भी ऐसा ही है। जब हम इन्वेस्टमेंट्स की बात करते हैं तो आपको अपने इन्वेस्टमेंट्स में, अपने पोर्टफोलियो में अलग-अलग एसेट क्लासेस में अपना पैसा रखना चाहिए ताकि आपका जो फाइनेंशियल गोल है वो अचीव कर सको। क्योंकि देखो हर मार्केट कंडीशंस में अलग एसेट क्लासेस अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करती है। इसमें मैंने डेटा पॉइंट तैयार करा, मैं दिखाने वाला हूँ। हर जैसे कि 2008 की बात कर लीजिए, 2008 में जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उस समय हर इक्विटी मार्केट ने किसी ने भी रिटर्न्स नहीं दिया, लेकिन फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट्स यानी आपके जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज bonds है उन्होंने डबल डिजिट रिटर्न्स कमाए। सिमिलरली आप, अ, 2009 की बात कर लीजिए, 2009 में इंडियन इक्विटी मार्केट ने सबसे ज्यादा रिटर्न्स कमा के दिए। जब रिकवरी हुई 2008 के बाद सबसे ज्यादा रिटर्न्स, मोर देन 90% रिटर्न्स आपने इंडियन इक्विटी मार्केट्स में कमाए, इवन ग्लोबल इक्विटी मार्केट के कंपैरिजन में बात करें। वहीं जब, अ, जैसे अभी, अ, आपका करेक्शन आया था कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, तब उस समय गोल्ड ने अच्छे रिटर्न्स कमा के दिए। जब इक्विटी मार्केट परफॉर्म नहीं करता तो गोल्ड अच्छा परफॉर्म करता है। तो हर asset classes as per the market condition अलग-अलग मार्केट कंडीशन में अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करती है, इसलिए आपके पोर्टफोलियो में हर एसेट क्लासेस में आपका पैसा इन्वेस्ट होना चाहिए। एनालॉजी की तरह समझ लीजिए, जैसे क्रिकेट के बारे में बात कर रहे थे कि भाई आपकी टीम में बैट्समैन भी होने चाहिए, बॉलर भी होने चाहिए, ऑलराउंडर भी होने चाहिए। इसी तरीके से आपके इन्वेस्टमेंट में हर एसेट क्लासेस में आपका पैसा इन्वेस्ट हो सो that आपका जो भी फाइनेंशियल गोल्स हो वो आप अचीव कर सको, टाइमली अचीव कर सको। खैर मैं यहाँ पे तीन सॉलिड रीजंस बताने वाला हूं कि क्यों आपके पोर्टफोलियो में मल्टी एसेट investing होनी चाहिए, क्यों आपको हर एसेट क्लासेस में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तीन सॉलिड रीजंस। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लेट मी इंट्रोड्यूस ग्रिप, जो हमारी इस वीडियो की एडुकेशन इनिशिएटिव उन्होंने ही लिया है। तो मैं अगर ग्रिप के बारे में बात करूं गाइस, तो देखो हम लोग जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे पास इन्वेस्टमेंट में काफ़ी सारे ऑप्शंस आते हैं। हम स्टॉक्स में पैसा लगा सकते हैं, हम mutual funds में एसआईपी कर सकते हैं, हम फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट्स में पैसा लगा सकते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट कर लिए, ये सारे ट्रेडिशनल, अ, ऑप्शंस हैं। अब इनमें से कुछ ऑप्शन जैसे फिक्स्ड डिपॉजिट की बात कर लीजिए, फिक्स्ड डिपॉजिट में आपने रिटर्न्स कम मिलते हैं तो आप इन्फ्लेशन को बीट नहीं कर पाते, तो आप इक्विटी की तरफ जाते हैं। इक्विटी की बात करें तो इक्विटी मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी, तो एक नया इन्वेस्टर्स पैसा लगाने से पहले घबराता है कि मेरे पैसे का क्या होगा, मेरी कैपिटल सेफ है नहीं है। तो ऐसे में मैं आपको जिस, अ, प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाह रहा हूं वो है GripInvest, जहां पे, अ, आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर सकते हो। ग्रिप बेसिकली एक, अ, Multi asset alternative investment company है। ग्रिप आपको commercial real estate, lease finance, inventory finance, corporate bonds, इनमें से कुछ ऑप्शंस में तो आप हर महीने या क्वार्टरली रिटर्न्स भी आ, मिलते रहते हैं और आप ये रिटर्न्स आसानी से इन्फ्लेशन को बीट कर सकते हैं। अभी रही टाइम की बात, टाइम ड्यूरेशन की बात, तो ये आप यहाँ पे दो महीने से लेके चार साल तक का इन्वेस्टमेंट टेन्योर चूज कर सकते हैं। रही अमाउंट की बात, तो आप दस हजार रुपये से मिनिमम अमाउंट से भी आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। अब ग्रिप के बारे में बात करें तो 410 करोड़ रुपए का करीब तक का अब तक का ये अपने इन्वेस्टर्स को पैसा वापस दे चुके हैं। 2.5 लाख से ज्यादा इनके इन्वेस्टर्स हैं। इनका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। अगर आप मेरा referral code use करते हो ISPEAKS, तो आपको 2000 पहला इन्वेस्टमेंट करते हो तो 2000 रुपए का रेफरल Bonus भी मिलेगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको इनके प्लेटफॉर्म पे लॉगिन करना है, वहाँ पे व्यू डिटेल्स पे क्लिक करना है। जितने bonds की यूनिट्स पे आप लेना चाहते हो वो यहाँ बॉक्स में, बॉक्स में एंटर करके आप विजुलाइज, विजुलाइज रिटर्न्स पे चेक, क्लिक करना है। आप देख सकते हो कि हर महीने आपको कितने अमाउंट की पेमेंट आएगी और आपको टोटल रिटर्न्स कितने होंगे। तो अभी जाइए और ग्रिप पे अपना प्ले, इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से कीजिए। तो अब हम चलते हैं अपने तीन रीजंस के बारे में, बारे में बात करते हैं, तीन सॉलिड रीजंस की आपको मल्टी एसेट investing क्यों करनी चाहिए। तो देखो, सबसे पहला रीजन है डाइवर्सिफिकेशन। ठीक है, ये मैं आपको टेबल में दिखाऊंगा, हमारे पास डिटेल है, डेटा पॉइंट्स तैयार करें। तो डाइवर्सिफिकेशन क्यों जरूरी है? तो देखो, हर एसेट क्लासेस अलग-अलग मार्केट कंडीशन में अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करी है। जैसे मैं स्टार्टिंग में आपको बता रहा था, तो स्टार्टिंग में ही सिमिलरली देखो 2008 की बात करिए, 2008 में आप देखेंगे इंडियन इक्विटी मार्केट के रिटर्न्स क्या थे, माइनस फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स। उस समय यूएस इक्विटी भी गिरी थी, डोमेस्टिक मार्केट इक्विटी भी गिरी थी, मल्टी एसेट हर, हर एसेट क्लासेस में आपको नुकसान था except India fixed income portfolio. Government securities ने आपने डबल डिजिट रिटर्न्स कमाए थे इस पर्टिकुलर पीरियड में। 2009 की बात देखिए, 2009 में इंडियन इक्विटी मार्केट में जब रिकवरी हुई तो 92.7% के रिटर्न्स थे, लेकिन वहीं यूएस इक्विटी मार्केट की देख लीजिए 22.7, डेवलप मार्केट इक्विटी की बात 26.4, आ, आप फिक्स्ड इनकम पोर्टफोलियो में आपने नेगेटिव रिटर्न्स था, जबकि इंडियन इक्विटी मार्केट ने सबसे ज्यादा रिटर्न्स कमाए। सिमिलरली 2013 की बात के लिए, 2013 में इंडियन इक्विटी मार्केट का रिटर्न्स कुछ खास था नहीं, सिर्फ चार साढ़े चार परसेंट का सालाना रिटर्न्स था, लेकिन वहीं यूएस इक्विटी मार्केट में 50% से ज्यादा रिटर्न्स थे, डेवलप मार्केट इक्विटी में 44% से ज्यादा रिटर्न्स थे। वहीं 2019 की बात देख लीजिए, 2019 में इंडियन इक्विटी मार्केट के 9% थे सिर्फ, उस समय भी यूएस इक्विटी मार्केट ने बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए, 34%, डेवलप मार्केट ने, यूरोपियन मार्केट ने इंडियन इक्विटी मार्केट से ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करा। तो यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे ना multi asset portfolio भी हमने बनाया हुआ है, जिसमें आपने 40% इक्विटी इंडियन इक्विटी रखा हुआ है, 10% ग्लोबल इक्विटी रखा हुआ है, 45% Indian, 45% India fixed income and 5% gold. तो इस तरीके से एक पोर्टफोलियो बनाया हुआ है। तो देखेंगे हर फाइनेंशियल ईयर में, हर फाइनेंशियल ईयर में देखेंगे इसकी परफॉर्मेंस काफी सही रही है, ऑप्टिमल परफॉर्मेंस रही है। आप देखेंगे सबसे जो, अ, नेगेटिव रिटर्न थे 2008 में ही थे, वो भी सिर्फ माइनस थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट, तेरह परसेंट की ही, अ, ड्रॉ, अ, ड्रॉ डाउन थी, सबसे कम थी। बेसिकली देखा जाए तो सबसे कम ड्रॉ डाउन थी आपकी, अ, माइनस थर्टीन पॉइंट थ्री की, ऑब्वियसली फिक्स्ड इनकम को छोड़ के।
तो multi asset portfolio में हर पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में जहां आपके पास इक्विटी भी है, गोल्ड भी है, डेट भी है, आ, ऐसे इस पर्टिकुलर जो multi asset portfolio उसने काफी अच्छे रिटर्न्स कमा दिए कंपेयर टू इंडियन इक्विटी। तो इसलिए multi asset portfolio में आपको डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट मिल रहा है, इसलिए आपके रिटर्न्स जो है ना, ड्रॉ डाउन है वो कंपेरेटिवली कम है। अब ड्रॉ डाउन को समझना इस सेकंड पॉइंट में समझ समझाता हूं। दूसरा पॉइंट आता है reduce risk, reduction of risk, यानी ड्रॉ डाउन जितना कम हो आपके पोर्टफोलियो पे, करेक्शन जितना कम हो उतना बेहतर है, जितना कम रिस्क लोगे उतना बेहतर है। मैं इसको एक एग्जांपल से भी समझाऊंगा आपको कि देखो इंडियन इक्विटी मार्केट की बात करें, हर मार्केट कंडीशन में अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करिए और हर एसेट क्लासेस एक, जैसे मैंने बताया कि जैसे गोल्ड का एग्जांपल ले लीजिए, गोल्ड की बात करें तो जब इंडियन इक्विटी मार्केट परफॉर्म नहीं करती तो गोल्ड अच्छा रिटर्न्स कमा के देता है, क्योंकि इंडियन इक्विटी से मार्केट लोग पैसा निकाल के गोल्ड में लगाने लगते हैं या फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट्स में लगाना लगते हैं, तो वो ज़्यादा अच्छा आउट परफॉर्म करता है। इसी तरीके से जब इक्विटी मार्केट चलता है तो गोल्ड के रिटर्न इतने कोई खास रहते नहीं है। तो इसी तरीके से मैं एक एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए कि आपने सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किए होते जनवरी 2008 में, उस समय मार्केट का पीक था, आपने सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किए होते, उसके बाद ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया, मार्केट तकरीबन 64% गिरा, उस सौ रुपए की वैल्यू सिक्स हो गई, सौ रुपए की जो वैल्यू थी वो हो गई थी थर्टी सिक्स रुपीज, ठीक है। लेकिन उस थर्टी सिक्स रुपीज को वापस सौ रुपए पहुंचने में पता है आपको कितना समय लगा? 86 मंथ, सात साल से ज्यादा। इसीलिए आपके पोर्टफोलियो पे जितना ड्रॉ डाउन कम हो उतना बेहतर है। ये दूसरी एक और टेबल है, वो देखिए, उसमें ज्यादा अच्छा समझ में आएगा कि कितना ड्रॉ डाउन हो और रिकवरी करने में कितना समय लगता है। अगर आपके पोर्टफोलियो पे 10% का ड्रॉ डाउन होता है तो तकरीबन 11% की रिकवरी चाहिए आपको। मतलब अगर सौ रुपए से नब्बे रुपए हो गया तो नब्बे से सौ पहुंचने में 10% का ग्रोथ नहीं चाहिए, 11% का ग्रोथ चाहिए। इस तरीके से सौ रुपए से अस्सी रुपए हो गया तो अस्सी से सौ रुपए पहुंचने में वापस जो आपकी कैपिटल है, कैपिटल सौ रुपए पहुंचाने में आपको 25% का रिटर्न चाहिए। सिमिलरली पचास साठ परसेंट का डाउन होता है तो आपको 150% का रिकवरी चाहिए, ग्रोथ चाहिए। तो इसीलिए आपके पोर्टफोलियो पे जितना ड्रॉ डाउन कम हो उतना बेहतर है। और इसलिए मल्टी एसेट investing जब आप पोर्टफोलियो रखते हो, हर एसेट क्लासेस में अपना इन्वेस्टमेंट्स रखते हो, तो आपके पोर्टफोलियो पे ड्रॉ डाउन कम होगा, जैसे हमने पहले टेबल पे देखा। अब हमने दो चीजें समझ ली कि डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट मिलता है, दूसरा ड्रॉ डाउन कम होता है, तीसरा समझते हैं रिटर्न्स। तो इसके लिए भी मैंने टेबल तैयार करी है। यहाँ पे 2017 से 2016 से हमने अभी तक का एक पूरा डेटा पॉइंट्स निकाला और रिटर्न्स की प्रोबेबिलिटी निकली निकाली किसमें ज्यादा रिटर्न्स मिल रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए ICICI Prudential multi asset fund का एक एग्जाम्पल लिया है। फंड को सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। और मैंने इसको कंपेयर करा है लार्ज कैप से, जो pure equity large cap top hundred companies, उसमें आपने इन्वेस्टमेंट किया। तो यहाँ पे देखेंगे कि मैंने देखा कि तीन साल के लिए अपने इन्वेस्टमेंट्स को होल्ड कर रहे हो, 2016 से लेकर अभी तक मैंने कभी भी किसी भी दिन इन्वेस्टमेंट करता हूँ, तीन साल के लिए अपने इन्वेस्टमेंट्स को होल्ड कर रहा हूँ, तो मेरे को 15% से ज्यादा रिटर्न मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है।
तो देखेंगे लार्ज कैप में 15 परसेंट से ज्यादा रिटर्न मिलने की प्रोबेबिलिटी लगभग 30 परसेंट के आसपास थी। लेकिन वहीं अगर आपका ICICI Prudential multi asset fund में, मैंने सिर्फ multi asset fund को कवर करने के लिए यहाँ पे इस फंड का एग्जाम्पल ले रहा हूं, तो देखेंगे वहां पे there is an more than 60% probability that you would have made more than 15% CAGR returns in three year time frame, three years के सीएजीआर रिटर्न। वहीं अगर बात करें ट्वेल्व बारह परसेंट से ज्यादा रिटर्न मिलने की प्रोबेबिलिटी, तो आप देखेंगे 12 परसेंट से ज्यादा रिटर्न मिलने की प्रोबेबिलिटी इक्विटी लार्ज कैप में थी, there is ना ओनली I think पचास परसेंट के आसपास, पचास परसेंट, पचपन परसेंट के आसपास। लेकिन वहीं multi asset portfolio में, multi asset fund में there is a more than 75% probability that you would have made more than 12% CAGR returns. तो ये मैंने 2016 से लेके 2022 तक का डेटा पॉइंट लिया, तीन साल के लिए अपने इन्वेस्टमेंट्स को होल्ड करा। ज्यादा रिटर्न्स, बारह परसेंट से ज्यादा रिटर्न मिलने की जो प्रोबेबिलिटी है वो multi asset fund में ज्यादा बेटर थी। तो ये तीन मैंने रीजन समझाए आपको कि क्यों आपको मल्टी एसेट investing करनी चाहिए। पहला, डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट मिलता है। दूसरा, ड्रॉ डाउन कम होगा, और ड्रॉ डाउन जितना कम होगा रिकवरी करने में उतना कम समय लगेगा, जैसे मैंने आपको 2008 का एग्जाम्पल लिया। तीसरा, आपको रिटर्न्स भी बेहतर मिलते हैं। तो ये तीन रीजंस मैंने आपको समझाए। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और अगर आपको ग्रिप, आपको मल्टी एसेट investing करनी है, multi asset portfolio में अपना डाइवर्सिफाई रखना है, तो मैंने आपको एक प्लेटफॉर्म बताया ग्रिप, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। हम इस वीडियो में थाउजेंड लाइक्स का टारगेट रखते हैं। हम मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।